तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे टीए के जितने भी लाल हैं और लगातार खुशखबरी चल रही है, बच्चे अच्छा कर रहे हैं रेस में, बच्चे अच्छा कर रहे हैं medical में भी और फाइनली वो अपनी सफलता तय कर रहे हैं। तो ज़रूरत है कि medical को लेके बहुत सारे संशय हैं। मेरी जिम्मेदारी हर स्टेज में मैं आपकी मदद करूं और आपका आत्मविश्वास बढ़ाऊं, जिससे आप हर स्टेज में बेहतर करें। और आज फिजिकल और medical में आप बेहतर कर रहे हैं, पहले हम सब मिलकर रिटर्न में ही बेहतर करेंगे और शत प्रतिशत जो आपका सपना है Territorial Army ज्वाइन करने का, वो हम सपना पूरा करेंगे। और Major Kalshi परिवार, Major Kalshi परिवार हमेशा से वचनबद्ध रहा है और ऑब्वियसली हमारी जिम्मेदारी है कि हम आपकी सफलता को शत प्रतिशत सुनिश्चित कराएं। तो चलिए आज उस कड़ी में medical का वीडियो, थोड़ा डिटेल वीडियो है, ज़रूर देखिए, बहुत काम का है। बहुत सारे बच्चे डर जाते हैं, कन्फ्यूज़न में, घबराहट में सफल नहीं हो पाते हैं। तो चलिए आज हर पहलू को बारीकी से डिस्कस करते हैं। थोड़ा वीडियो बड़ा ज़रूर है, बट मैं चाहूँगा टीए के जितने भी मेरे बच्चे तैयारी करने वाले हैं, मेरे भैया, सबको वीडियो शेयर भी ज़रूर करिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है उन सभी बच्चों के लिए जो medical को लेकर कुछ भी नहीं जानते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद उनमें बेहतर आत्मविश्वास होगा और वो हंड्रेड परसेंट medical में अपनी सफलता तय कर पाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले TA army medical unfit point होंगे फेल, क्या दिक्कत है, कहाँ दिक्कत है, क्या क्या इश्यूज आ जाते हैं जिस वजह से आप बाहर हो जाते हैं। इमेज में बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं, बट चलिए इनको स्पेसिफिक समझते हैं। ट्वेंटी तरह के टेस्ट हैं जिनके विषय में आज बात करने वाला हूं और इनकी डिटेल में हम बात करेंगे। आई टेस्ट को लेके, नोच को लेके, टीथ को लेके, ऑपरेशन या सर्जरी कोई है भैया, टैटू आपके पास है, स्वेटी पाम है, कैरी एंगल का इशू है, फ्लैट फुट का, नॉकनी का, ईयर में कोई इशू है, ड्रॉपिंग शोल्डर है आपके, चेस्ट का टेस्ट है, सिक्स फिंगर टेस्ट है, वैरिकोज वेन है, हार्निया का टेस्ट है, प्राइवेट पार्ट टेस्ट है, स्किन प्रॉब्लम है, बर्न ऑपरेशन है, बीपी टेस्ट हो गया, एक्सरे टेस्ट हो गया, ब्लड यूरिन टेस्ट हो गया। इन सारे पहलुओं पे हम क्रमवार तरीके से बात करेंगे और इनको बेहतर ढंग से समझेंगे जिससे आप में घबराहट खत्म हो जाए। Medical में जाने से पहले कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं, शरीर की अच्छे से सफाई करके जाएं, बहुत ज़रूरी है। Medical में पूरी तरह से कॉन्फिडेंट रहना है मेरे लाल, और ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ भैया, हेयर स्टाइल अच्छा करके जाइए, बिल्कुल प्रॉपर कटिंग जैसे होता है एक फौजी आदमी हमारा, और आप सब बन के जाओ यार, फौजी हो, इतना मेहनत की है रेस में आपने, अब बस यही मेहनत बेटा रिटर्न में भी करना, ध्यान रखना। और एक स्टेज और है, उसमें मेहनत कर लेंगे मिलके हम, आप सफलता शत प्रतिशत सुनिश्चित होगी। प्राइवेट पार्ट्स की सफाई भी अच्छे से होनी चाहिए, कहीं कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए, इस बात का विशेष ख्याल रखिएगा। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आई टेस्ट, आँख की जांच कैसे होती है, कंफ्यूजन ना हो, ध्यान से देखिए। Eye surgery is not allowed, ध्यान रखना, पहला प्रश्न क्लियर कर दे रहा हूं कि eye surgery is not allowed. जैसे लेसिक सर्जरी वगैरह करा लेते हैं ना लोग, नहीं अलाउड। नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी इज not allowed, आंखों में बेंगापन, स्क्वेंट आई भी नहीं अलाउड है, मतलब आप में रतौंधी भी नहीं होनी चाहिए और आंखें वेंगी भी नहीं होनी चाहिए, इधर उधर ना भाग रही हों। नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी इज not allowed, जैसे मैंने बता ही दिया, आंखों का बेंगापन भी स्क्वेंट इस तरह से हो जाता है, not allowed है। कलर विजन टेस्ट में दोनों ही है, पाथ वाला भी कराते हैं और नंबर भी आपको फाइंड आउट करना होता है। घबराना मत, थोड़ा कॉन्सेंट्रेशन बनाओगे तो हो जाएगा, ठीक है ना। सीपी थर्ड और फोर्थ स्टेज पर नहीं पहुंचे हो, सीपी वन टू तक तो देखा जा सकता है कलर ब्लाइंडनेस के स्टेटस में, और बच्चे सफलता भी ले लेते हैं।
आई साइट दृष्टि कितनी होनी चाहिए, ठीक है ना, बेटर आई, वर्स आई, ठीक है ना, ये सब बड़ा ज़रूरी है आपके लिए जानना। तो आइए सामने सामना देख लेते हैं आई साइट में पूरी सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से। ध्यान से देखो, बेटर आई ऑब्वियसली एन सिक्स होगी, वर्स आई को एन नाइन कहा जाता है, मतलब बेटर आई सिक्स अपॉन सिक्स है और वर्स सिक्स अपॉन नाइन है। ऑब्वियसली सी पी थ्री बाई इसरा, ध्यान रखना, for right hand person the right eye is better and vice versa, and binocular vision is required. कहने का मतलब क्या है कि आपका आई साइट सिक्स अपॉन सिक्स होना चाहिए कुल मिलाकर के, अगर चश्मा लगा के भी है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। नोज में आइए देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। जिसको आप डीएनएस कहते हैं उसको deviated septum is not allowed. DNS सबसे डेविएटेड सेप्टम, हड्डी टेढ़ी होती है, कभी मांस बढ़ी होती है, कुछ भी दिक्कत होगी नाक में, इसलिए सर्जरी अलाउड है, तेरह दिन में ही आप ओके हो जाते हैं। DNS is not allowed. DNS का मतलब नाक की हड्डी का टेढ़ा होना है, सिंपल सी बात है, ये नहीं अलाउड है, इसलिए इसकी सर्जरी हो जाती है, सही भी हो जाता है। इसके अंदर आपको टेम्प्रोरी रिजेक्शन दे देते हैं या अनफिट भी किया जा सकता है, दोनों ही केसेस बनते हैं। तो ध्यान रखिए कि आप डीएनएस का टेस्ट जरूर कराएं। और Major Kalshi health care centre बना ही भारत में इसीलिए क्योंकि हम इन सारे टेस्ट को प्रॉपर तरीके से करके आपको अपग्रेड कर देते हैं। टीथ में टोटल पॉइंट बाईस होते हैं एंड मिनिमम जो आपके पॉइंट होने चाहिए फोर्टीन डेंटल पॉइंट आपके प्रॉपर होने चाहिए। और जनरली हर बच्चे का होता है, लेकिन दांत साफ करा के क्लीन करा के कोई गंध वंध ना आए, प्रॉपर तरीके से जाओ, प्रॉपर बढ़िया दांत साफ करो। बाकी पायरिया वगैरह नहीं है आपके दांत में, ये ज़रूरी है। टीथ में मेडिकल में जाने से पहले तारों को हटा दें, अगर तार वगैरह लगे हैं ये सब हटा दीजिएगा जिनके लगे हैं। अगर दांतों में हल्का गैप है, हल्के टेढ़े मेढ़े हैं तो आपको मेडिकल में फिट कर दिया जाता है, बस आपके फोर्टीन डेंटल पॉइंट कंप्लीट। थोड़ा बहुत स्पेस रहता तो बच्चे डरे रहते तो डरना मत, हो जाओगे आप। अगर दांतों में कीड़ा लगा हो तो प्रॉपर कैपिंग करवा कर जाइए जैसे लगा रहता है, अन्यथा टेम्प्रेरी रिजेक्शन दे दिया जाएगा, फिर बाद में वही करा के जाओगे। तो अगर ये चीज़ करके जाओगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। टीथ टेस्ट, जिन कैंडिडेट्स के नकली दांत है वह फिक्स इन्फ्लाटेंशन करवा के जाएँ, इस तरीके से नकली टीथ हैं तो ये भी करा के आप जा सकते हैं। Operation and surgery, operation surgery वाले कैंडिडेट्स को अलाउ किया जाता है, लेकिन यह डिपेंड करता है कि आपके बॉडी किस पार्ट का ऑपरेशन या सर्जरी मेडिकल कितने दिन पहले हुआ है। टैटू को लेके यही बताना चाहूँगा कि टैटू अगर आपका इस पार्ट पे है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस बाहर वाले पार्ट पे कहीं टैटू नहीं होना चाहिए। बाकी डिटेल तो बहुत है। स्वेटी पाम नहीं होनी चाहिए, पसीना नहीं होना चाहिए, घबराहट में भी कभी कभी हो जाता है तो मिट्टी वगैरह रहे, पाउडर आते हैं स्पेशल, वो यूज करिए, आपको दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ हमारे मेडिकल सेंटर में आते हैं, सब कराते हैं हम लोग। कैरी एंगल देखो, मोटा मोटा अठारह डिग्री मांगा जाता है, तो बड़ी सिंपल सी बात है कि बहुत फैलाने की ज़रूरत नहीं है, इंसान की तरह करो, ये कोई बहुत बड़ा मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है। Carry angle is not allowed, वही है, इधर उधर भागेगा हाथ तो नहीं अलाउड है, सिंपल रखिए। Flat foot is not allowed.
फुट में हमेशा कर्व होना चाहिए, वो ज़रूरी है। नॉर्मल फीट, फ्लैट फीट इस तरीके से होते हैं। फ्लैट फुट किस कारण होता है? वजन बढ़ने के कारण आपका पूरा शरीर वजन पंजों पे आ जाएगा, तो लाजमी सी बात है जो फुट है आपका फ्लैट हो जाएगा। तो नंगे पाँव भी बहुत लोग घूमते हैं, उस वजह से भी होता है, तो इन सब चीज़ों को थोड़ा अवॉइड करिए। बाकी एक्सरसाइज के लिए इसके आते हैं स्पेशल शूज़, वो पहनेंगे सही हो जाए। नॉकनी इज़ नॉट अलाउड, तो नॉकनी भी एक तरीके से कह लीजिए कि जो है इस तरीके से देख सकते हैं आप, सही ऐसे ही है, बाकी अलाइनमेंट गलत है तो पूरा बो लेग्ड हो गया एक तरीके से, और ये वल्गस अलाइनमेंट है, तो एक्चुअल में नॉर्मल अलाइनमेंट यही है। नॉकनी एक्सरसाइज देख सकते हो, ये वाली भी है, ये वाली भी है और ये वाली भी, ध्यान से देख लो, सब करो, फ़ायदा मिलेगा। क्लीन योर ईयर्स, साफ हो, खुद से मत कर लेना, डॉक्टर होते हैं इसके। कानों में कचरा नहीं होना चाहिए, कान बहने की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कान के पर्दे में छेद नहीं होना चाहिए, सुनने की क्षमता सामान्य होनी चाहिए, टेस्ट में ले लेंगे। ड्रॉपिंग शोल्डर, एक शोल्डर नीचे एक शोल्डर ऊपर, ऐसा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए। चेस्ट टेस्ट में प्रॉपर चेस्ट होना चाहिए, घुसा धंसा अजीब सा नहीं होना चाहिए, रोगियों के तरीके, फिट इंसान का जैसे चेस्ट होता है। छाती का शेप नॉर्मल होना चाहिए, साथ छाती का शेप जो होना चाहिए नॉर्मल होना चाहिए, छाती अंदर धंसी हुई नहीं होनी चाहिए। निपल्स के एक लेवल होने चाहिए, ऐसा ना हो कि एक अलग लेवल पे जा रहा है, एक अलग लेवल पे जा रहा है, नॉर्मल हो यार, नॉर्मल इंसान दिखने चाहिए। Six finger test, six finger test are not allowed, ध्यान रखना, छः फिंगर किसी भी केस में नहीं अलाउड है। वर्केस वेन में जानते ही वो ब्लड जम जाता है वेंस में, तो वर्केस वेन फूल आता है, दिखने लगता है ऊपर ऊपर, तो इसकी भी अपनी एक्सरसाइजेज हैं। वर्केस बोन तो अलाउड है नहीं, शरीर का कोई भी अंग बाहर जो है इसमें एक तरीके से। हार्निया की बात करें तो hernia is not allowed because इसमें शरीर का कोई भी जो है अंग बेसिकली जो होता है क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है, तो उसे हार्निया केस कहा जाता है। क्लीन योर बॉडी, वो मैंने पहले ही बता दिया। पाइल्स आर नॉट अलाउड, नहीं होना चाहिए, अनफिट दे दिया जाएगा। और ध्यान रखना कि री मेडिकल केसेस भी जाते हैं। टेस्टिकल टेस्ट प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, टेस्टिकल दो ही होनी चाहिए, नॉर्मल शेप में होनी चाहिए, छोटी बड़ी ना हो। एंड दोनों टेस्टिकल साइज में थोड़ा फ़र्क भी हुआ तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन थोड़ा ही हो, ऐसा ना हो कोई बड़ा है कोई छोटा है। सामान्यतः एक टेस्टिकल दूसरे टेस्टिकल की तुलना में थोड़ा बड़ा या ऊपर नीचे हो सकता है, वो कोई दिक्कत की बात नहीं। स्किन प्रॉब्लम भी अनफिट कर देते हैं, अब देख ही रहे हैं वाइटनेस हो गया है, बहुत ज़्यादा दाग है, डिपेंड करता है। अगर इस तरह का कोई भी निशान हो तो आपकी फिजिकल फिटनेस में कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल इतना बड़ा दिक्कत नहीं होता है, लेकिन ध्यान रखना है जलने का उतना बड़ा दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा ना हो, नहीं तो फिर उससे भी इशू तो आ ही जाता है। बीपी टेस्ट नॉर्मल होनी चाहिए आपकी, देख ही ले रहे हो पैरामीटर, लो बीपी है, हाई बीपी है। X ray, heart beat, urine test सब प्रॉपर होते हैं, सब प्रॉपर दिखना भी चाहिए। तो ये टेस्ट था जो मुझे आपको बताना था, वीडियो थोड़ी बड़ी थी लेकिन मैंने सभी इमेज के माध्यम समझा दिया। अब देख लो, तुम्हारी शरीर है, सब बढ़िया से जाके देना है। कॉन्फिडेंट होके जाओ लाल, मेजर कलसी परिवार तुम्हारे साथ है। फिजिकल और मेडिकल डन करो मेरे बच्चा, और फिर हम जम लगा के मेहनत करेंगे और डेडिकेटली जो है मेहनत करके हम आपके रिटर्न में हंड्रेड परसेंट गारंटीड सफलता दिलाएंगे। कॉल कर लो nine six nine six double three double zero double three पर, और रिटर्न की बैचेस शुरू हो चुकी हैं, लगो हमारे साथ, वादा है कि एक बच्चे को सफल कराएंगे। Thank you so much, wish you good luck, जय हिंद, जय भारत।